गमाद्या एलाइंस के काले कारणामे सिरीज में आज हम देखेंगे विपक्षी पार्टियों की फर्जी गैरेंटी की राजनीती कैसे घमंडिया एलाइंस की पार्टियां चुनाव जीतने के लिए बड़े बड़े फर्जी वादे करती है और चुनाव के बाद जंता को सिर्फ बदहाली मिलती है ऐसे फर्जी बादे करने में देश की नंबर वन पार्टि है कॉंग्रेस करनाटक, राजस्थान, 36 गड़ होया हिमाचन ये सभी राजिय आज कॉंग्रेस के जूटे वादों की कीमत चुका रहे है सबसे पहले बाद करनाटक की करते हैं जहांके वेलारी शहर को राहुल गांधी ने जीन्स कैपिटल बनाने का वादा किया था लेकिन चुनाव के बाद जीन्स कैपिटल बनना तो दूर बिजली की अनियमित कटोती के कारण आज बिलारी की जीन्स इंडस्ट्री ठप होने की कगार पर है और इसका सीधा प्रभाव यहां के लोकल उद्यमियों और शमिकों पर पढ़ रहा है करनाठक की तरह ही राजस्थान में राहुल गांधी ने एक से दस तक गिंती गाई थी और बोला था कि सरकार में आते ही इदने दिन में किसानों का कर्ज माफ करके दिखा देंगे लेकिन राजस्थारकार के ही आंकड़े बताते हैं कि पांच सालों के भीतर उननीस हजार से अधिक किसानों की जमीन कुर्क कर ली गई 36 गड़ में भी कॉंग्रेस ने अनेक वादे किये और उनमें से एक था शराब बन दी पर हुआ क्या सरकार ने उल्टा शराब घोटाला ही कर डाला हिमाचल में कॉंग्रेस ने 300 यूनिट बिजली मुफ्त देने की बात कही थी परंतु 300 यूनिट मुफ्त देना तो दूर उल्टा बिजली को ही महंगा कर दिया फ्री फ्री का शोर मचाकर सत्ता में आई कॉंग्रेस सरकार के पास हिमाचल में सैल्टी बाटने तक के पैसे नहीं है कॉंग्रेस राज में हिमाचल की हालत इतनी खस्ता हाल है कि नगर निगम तक से बजट वापस ले लिया गया है फर्जी बादे करके सत्ता पाना और फिर राजी को बर्बाद करने की ये सिर्फ अकेली कॉंग्रेस की कहानी नहीं है यही हाल धमंडिया एलाइंस की आमादी पार्टी का भी है कट्टारे मांदारी का ढोल पीट कर सत्ता में आए केजरीवाल ने करप्शन पर निशाना साथते हुए कहा था ना रिश्वत देना और ना ही रिश्वत लेना लेकिन आज इसके खुद के बड़े बड़े मंत्री भृष्टाचार के आरोप में जेल की हवा खा रहे है केज़गी वाल दिल्ली से प्रदूशन खत्म करने के और यमुना साफ करने के बादे पिछले नौ साल से कर रहा है पर दिल्ली के हालात सुधरने के बजाए और बत्तर होते जा रहे है आज दिल्ली दुनिया का सबसे प्रदूशत हवावाला शहर बन चुका है आजपमंडिया ऐलाइन्स की फरी की राजनीति के चलते कई राजयों पर कर्ज का बोज चिंता जनक स्तर पर पहुंच छुका है रिजर बैंक भी कई बार इन राजयों को चितावनी जारी कर चुका है गमंडिया एलाइंस की पार्टियों के पास ना तो नीती है और ना ही कोई नियत है अगर कुछ है तो बस जूट बोलकर त्रीका लालच देकर या फर्जी गैरेंटी रटा कर जनता को ठगने की कला पहले सारी पार्टियां अलग-अलग देश की जनता को ठग रही थी अब जोड तोड करके मिलकर ठगने की तयारी कर रहे है लेकिन गमंडिया एलाइंस की फर्जी गैरेंटी की हकीकत अब देश देख भी रहा है और समझ भी रहा है